हेलो एवरीवन, जय हिंद। मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे इंडियन नेवी एसएसआर में ट्रेनिंग होती है। वहाँ पर जब आईएनएस चिल्का में आप जाएंगे तो कैसे ट्रेनिंग होती है और क्या-क्या प्रोसेस रहता है, मैं आपको डिटेल इस वीडियो में बता दूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब आप, जब भी आप उस दिन लाइक, लाइक आपका रिपोर्टिंग डे जिस दिन होता है उस दिन आपको क्या करेंगे, मॉर्निंग में ही आपको एक टाइमिंग दे देंगे, शेड्यूल दे देंगे कि आपको इस टाइम पे रिपोर्ट, रिपोर्टिंग करना है। तो आप क्या कीजिएगा कि एक दो घंटे, दो तीन चार घंटे पहले आप रिपोर्टिंग करने के लिए एक लाइन लगती है, बहुत उसमें भगदड़ होता है। तो क्या कीजिए, आप पहले ही जाके लाइन लगा लीजिएगा। उससे क्या होता है कि एक कंफर्टेबल प्रोसेस हो जाता है। और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे जो कि आपको रिपोर्टिंग टाइम पे बेसिक नीड है, जो इसके बिना आपका कुछ नहीं हो सकता। तो मैं आपको एक ओवर ही बता दे रहा हूँ कि क्या क्या बेसिक डिटेल जो डॉक्यूमेंट्स का लेकर है। सबसे पहले आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है उसमें। आपका डोमिसाइल, आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना ही चाहिए, और वो भी जो साइन होता है, एक बार वो साइन चेक कर लेना कि एक ठो स्टैम्प मिला रहता है, वो स्टैम्प आप में होना चाहिए। सबसे पहली बात, आधार कार्ड आपका मिसमैच नहीं होना चाहिए। लाइक जैसे कि आपका क्लास टेंथ का जो मार्कशीट है उसमें जो नेम रहेगा उससे आपका नेम मिसमैच नहीं होना चाहिए। वो आपका लाइक यह देखिए आपका ये ट्रेनिंग मतलब ये आपका बेसिक कंप्लीट हो गया। आपको एक बस में बैठाकर अंदर लेके जाएंगे। अंदर ले जाने के बाद आपको क्या करेंगे फिर कि वो उन लोग अंदर ले जाने के बाद आपका डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा फिर से। उसके बाद आपका फुल्ली डॉक्यूमेंटेशन होगा, आपका जितना भी क्लास टेन ट्वेल्थ जो भी डॉक्यूमेंटेशन मांगे रहेगा मैं आपको बता दूंगा वीडियो में, वो आपका डॉक्यूमेंटेशन होगा। उसके बाद आपको एक वहाँ पर टीबीसी बोल करके है, टीबीसी मतलब होता है ट्रिपल बास्केटबॉल कोर्ट, एक वहाँ पर है जहाँ पर आपको पूरी नाइट, होल नाइट आपका स्विमिंग का, स्विमिंग का वो पूछेंगे कि आप कौन सा ग्रेड में स्विमिंग में हो। उसके बाद आपको एक हेल्थ कार्ड प्रोवाइड होगा और उसी रात में ही आपका सारा फॉर्म फिल हो जाएगा। लाइक आपका, आपका कैंटीन कार्ड, लीकर कार्ड वगैरह सारा फॉर्म रात में ही फिल हो जाएगा, आपको वो डिवीज़न अलॉट हो जाएगा। और रही बात डिवीज़न के बारे में, तो मैं आपको डिवीज़न बता दे रहा हूँ, टोटल आठ डिवीज़न है उसमें, ठीक है। सबसे पहले अशोक, एकलव्य।